हेलो फ्रेंड्स, Sam Samayik Ghatna Chakra के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम लोग SSC GD 14 फरवरी 2019 थर्ड पाली का पेपर सॉल्व करेंगे। आइए देखते हैं ये प्रश्न कैसे थे, इनको हम कैसे करेंगे। आज का ये पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वैन रेखाचित्र दिए गए वर्ग के बीच के संबंध को सही दर्शाता है? आपका व्हेल है, चमगादड़ है और स्तनपायी है। स्तनपायी का मतलब जिसमें स्तन ग्रंथियां पाई जाती हैं, तो व्हेल और चमगादड़ दोनों क्या हैं? स्तनपायी हैं, तो इनके बीच में ये हो जाएगा। अर्थात स्तनपायी के अंतर्गत व्हेल और चमगादड़ दोनों आते हैं, लेकिन दोनों अलग-अलग हैं। इस प्रकार से आपका ऑप्शन सी सत्य हो जाता है। आइए दूसरे प्रश्न पे, ये आपका दूसरा प्रश्न है, उस विकल्प का चयन कीजिए जो तीसरे पद से उसी प्रकार से संबंधित है जिस प्रकार से दूसरा पद पहले पद से संबंधित है। यहां पर दिसपुर दिया है, यहां पर असम। आपको पता है दिसपुर असम की राजधानी है। उसी प्रकार कोहिमा, कोहिमा किसकी राजधानी है? तो आपको पता है नागालैंड। अब यह प्रश्न आपको यह कहता है कि आप देश देश की राजधानी ये पता होनी चाहिए और भारत में जो राज्य हैं उनकी राजधानियां भी आपको पता होनी चाहिए। आइए अगले प्रश्न पर। यह आपका तीसरा प्रश्न है, विकल्पों में से उस आकृति का चयन करें, विकल्पों में से उस आकृति का चयन करें जिसमें यक्ष से चिन्हित आकृति समाहित है। जो ये आकृति है यक्ष, ऐसा कौन सा विकल्प है जिसमें ये आकृति समाहित है? तो आइए देखिए, अगर आप पहले विकल्प पे ध्यान से देखिए तो ये समाहित नहीं है, लेकिन आप जैसे दूसरे विकल्प पे आते हैं देखिएगा, यहां से आप पेन उठाएंगे ऐसे ऐसे ऐसे, यहां पर देखिए यूं, तो एकदम समाहित है आकृति ना। इस प्रकार से आपका ऑप्शन बी सत्य हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न पर, ये 4 नंबर का आपका प्रश्न है, निम्नलिखित समीकरण को सही करने के लिए विकल्पों में से दिए गए किन दो चिन्हों को परस्पर बदला जाना चाहिए? ये आपका प्रश्न है। डियर, ऐसे प्रश्नों को हम विकल्प के माध्यम से सॉल्व करेंगे। आपका इतना अधिक प्रैक्टिस होना चाहिए इस प्रकार के प्रश्न में कि आप प्रश्न को देखकर बना सके, अर्थात आपका जो कैलकुलेशन है वो बहुत फास्ट होना चाहिए। अगर इसमें हम गुणा और भाग के चिन्हों को परस्पर बदल देते हैं, अर्थात विकल्प ए से, अर्थात गुणा के स्थान पर भाग तथा भाग के स्थान पर गुणा ले लें। देखो सत्ताईस प्लस अड़तालीस, इसके बाद क्या है, गुणा है, गुणे के स्थान पे आप क्या लेना है, भाग दो, उसके बाद माइनस है, माइनस ऐसे ही, और भाग के स्थान पर गुणा तीन बराबर तीस। अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं, सत्ताईस और ये भाग हो जाए कितना जाएगा आपका चौबीस, इस सात त्रिक इक्कीस आ गया आपका। अब देखिए बराबर तीस। अब इन दोनों को जोड़ लें तो सात चार ग्यारह के एक और तीन दो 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 चार एक पाँच। अब इक्यावन माइनस इक्कीस बराबर तीस। अब देखो इक्यावन में से इक्कीस जाएगा तीस बराबर तीस के, इसका मतलब क्या हुआ, एल एच एस बराबर आर एच एस के। कह सकते हैं आप, आपका जो विकल्प ए है ये सत्य है। आइए अगले प्रश्न पर। ये आपका पांच नंबर का प्रश्न है। नीचे दिए गए कथनों के बाद दो निष्कर्ष दिए गए हैं, ये सारी बातें आप जानते हैं। आइए कथन पर, आपका कथन क्या है, कुछ उल्लू घोड़े हैं। आपको बताया गया है कुछ उल्लू घोड़े हैं, तो पहले आप उल्लू को बना लेंगे, उल्लू, और उल्लू का कुछ भाग क्या है, घोड़ा, तो ये क्या हो गया, घोड़ा। कुछ उल्लू घोड़े हैं, फिर बोला गया है कुछ घोड़े खरगोश हैं, तो क्या जो घोड़े हैं क्या है, कुछ खरगोश हैं। ये आप आरेख बना लिए। आइए प्रश्न का उत्तर देते हैं। कुछ उल्लू खरगोश हैं, क्या कुछ उल्लू खरगोश हैं? तो आप कहोगे नहीं, तो यह क्या हो गया, गलत हो गया। फिर देखिए कुछ खरगोश उल्लू हैं, क्या कुछ खरगोश उल्लू हैं? यह भी नहीं है, क्योंकि इनका इस आकृति का और इस आकृति का क्या कोई संबंध है? नहीं है, तो यह भी गलत हो गया। तो आप कह सकते हो निष्कर्ष फर्स्ट और निष्कर्ष सेकेंड दोनों गलत हैं, अर्थात विकल्प बी ना तो निष्कर्ष फर्स्ट और ना ही निष्कर्ष सेकेंड अनुसरण करता है। आपका विकल्प बी सत्य हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न पर। ये छह नंबर का जो प्रश्न है, दिए गए चार विकल्पों में से उस आकृति को चुने जिसे आकृति अक्ष के रिक्त स्थानों में बिना घुमाए बिना घुमाए रखने पर पैटर्न पूरा हो जाए। हमने आपको बताया है जब भी आपको ऐसा प्रश्न मिले आपको सिर्फ और सिर्फ इसी आकृति को पूरा करने की जरूरत होती है। जो भी विकल्प इस आकृति को पूरा करने के लिए सक्षम होता है वही विकल्प हमारा उत्तर होता है। तो देखिएगा इस आकृति को पूरा करने के लिए हम ऐसे बनाएंगे, इसके बाद एक लाइन ऐसे होगी, फिर यहां से हम क्रॉस कर देंगे। अब हम देखिए ये जो क्रॉस हमने किया है, तो देखिए क्रॉस किसमें है, तो ये विकल्प जो आपका ए है, ये देखिए यही विकल्प एकदम इस आकृति से मिल रहा है। इस प्रकार से आपका ऑप्शन ए सत्य हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न पर। सात नंबर का प्रश्न है, एक निश्चित कूट भाषा में डीआईजी को साठ के रूप में लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में फीड एफ डबल ई डी को कैसे लिखा जाएगा, ये आपका प्रश्न है। तो ध्यान दीजिएगा, D I G, D I G को क्या लिखा गया है, साठ लिखा गया है। अब साठ किस नियम के तहत लिखा गया है ये आपको पता करना है। देखिए आप क्या करेंगे, इसका अंकित मान चार, इसका अंकित मान नौ और इसका अंकित मान सात। तो आप चार, नौ और सात को क्या करेंगे, जोड़ लेंगे। चार और नौ कितना हो गया, चार में जब नौ जोड़ेंगे तेरह, और तेरह में जैसे आप सात जोड़ेंगे तो बीस, अर्थात अक्षरों के आंकिक मान का योगफल कितना आया, बीस आया। लेकिन आपको लाना कितना था, आपको लाना साठ था। आपने देखा डीआईजी में कितने शब्द हैं, एक दो तीन, अर्थात इसमें आपने तीन से गुणा कर दिया, और आपको पता है बीस में तीन से गुणा करोगे तो क्या आएगा, साठ आएगा। अब देखिए आपका डीआईजी साठ लिखने का तरीका तो पता हो गया, यह तरीका सही भी हो सकता है, यह तरीका गलत भी हो सकता है, आपको ऑप्शन के थ्रू सोचना पड़ेगा। आइए देखते हैं। Feed, F double E D, feed. Feed को जैसे आप अक्षरों के आंकिक मान को लिखते हैं तो ये छः, ये पाँच, पाँच और चार। देखिए पाँच पाँच दस, छः चार दस, अर्थात कितना आ गया बीस, इसका भी योगफल आ गया। लेकिन इसमें अक्षरों की संख्या कितनी है तो चार है, एक दो तीन चार। जैसे आप इसमें बीस में चार से गुणा करते हैं तो बीस चौक अस्सी। क्या आपका ऑप्शन अस्सी है? तो यस, आपका ऑप्शन सी अस्सी है। अर्थात जो आपका नियम था, जो आपने सोचा था, वह सत्य है। आइए अगले प्रश्न पर। आठ नंबर का प्रश्न है, उस विकल्प का चयन करें जो दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह क्वेश्चन मार्क के स्थान पर सही रूप में आएगा। यहां पर देखिएगा, टी ओ डी लिखा है, टी ओ डी। देखिए टी के बाद क्या लिखा है, आर लिखा, अर्थात क्या हुआ माइनस टू। आर के बाद क्या लिखा, पी लिखा, माइनस टू। पी के बाद पी का मान सोलह होता है, सोलह में से जैसे माइनस टू करोगे एन आ जाएगा, और एन से जैसे आप माइनस टू करोगे तो क्या आ जाएगा आपका, यल आ जाएगा। आपने देखा यल से सभी ऑप्शन स्टार्ट हैं, तब इसमें आप निर्णय नहीं ले पाओगे। लेकिन अगर यल से एक ही ऑप्शन स्टार्ट होता, बाकी अन्य अलग अलग अक्षर से स्टार्ट होते, तो आपका वही विकल्प होता जो यल से स्टार्ट होता। आइए दूसरे स्टेप पे। अब देखिए यहाँ पर ओ है, ओ का मान क्या होता है पंद्रह, और पंद्रह में जैसे आप प्लस टू करोगे तो क्या आ जाएगा, क्यू आ जाएगा। क्यू में जैसे आप प्लस टू करोगे आपका यस आ जाएगा, यस में आप प्लस टू करोगे तो यू आ जाएगा, और यू में जैसे आप प्लस टू करोगे तो क्या आ जाएगा आपका, डब्लू आ जाएगा। अर्थात यू का मान इक्कीस और इक्कीस में दो जोड़ोगे तेईस, और तेईस किसका मान होता है, डब्लू का। इसके बाद देखिएगा आप, ये डी है ना, तो डी से क्या हुआ, बी माइनस टू हुआ। अब बी से बी का मान कितना होता है दो, और दो में से जब फिर दो जाएगा तो जीरो, जीरो का मान जेड, जेड का मान छब्बीस भी होता है, समझिएगा, जेड का मान छब्बीस भी होता है और जीरो भी होता है। इसके बाद जेड का मान छब्बीस, फिर छब्बीस में से फिर दो जाएगा तो क्या जाएगा चौबीस, और चौबीस में से इस बार दो जाएगा तो क्या जाएगा बाईस, और बाईस किसका मान होता है, वी का मान होता है। तो आपका आंसर आ गया एल डब्ल्यू वी। तो देखो आपका जो बी ऑप्शन है एल डब्ल्यू वी, यही एल डब्ल्यू वी आपका ऑप्शन बी सत्य हो गया। I hope आप प्रश्न को समझ गए होंगे। आइए अगला प्रश्न, ये नौ नंबर का प्रश्न है। नीचे दिए गए कथनों के बाद दो निष्कर्ष फर्स्ट और सेकंड दिए गए हैं। ये सब बातें आप जानते हैं, ये आपका कथन है। सभी पेन मेढक है, हमने आपको बताया है जब सभी वाला सेंटेंस रहे अर्थात आपका जो स्टेटमेंट है ए टाइप का हो, तब क्या करते हैं, उसका फिगर कैसे बनता है। सभी पेन मेढक हैं तो आप सबसे पहले पेन को बना लिए, सभी पेन क्या है, मेढक है। इसके बाद आपने किसको बना लिया, मेढक को। सभी पेन मेढक है। इसके बाद है ये भी ए टाइप का सेंटेंस है, अर्थात इस ए टाइप का सेंटेंस वही होता है जिसकी शुरुआत सभी से होती है। बाकी इसके और बातें हैं आपको बताया जाएगा। सभी कौवा मेढक है तो पहले आप किसको बनाएंगे, कौवा को बनाएंगे।
सभी कौवा क्या हैं? मेढक हैं। तो आपने क्या बना लिया? मेढक बना लिया। सभी कौवा मेढक है। अगर हम इन दोनों को मिक्स करना चाहें, देखो सभी पेन मेढक है, सभी कौवा मेढक है, अगर इन दोनों स्टेटमेंट को मिलाकर हम एक वेन आरेख बनाएं तो हमारा वेन आरेख कुछ इस प्रकार होगा। यहां पर पेन हो जाएगा, यहां पर हमारा कौवा हो जाएगा और ये जो बड़ा वाला है आपका ये हो जाएगा आपका मेढक। अब आप कहेंगे सर ये पेन और कौवा आपस में सट भी तो सकते हैं, सट ये पूरा एक दूसरे को काट सकते हैं, एक पॉसिबिलिटी है, लेकिन स्टेटमेंट में कब पेन और कौवा के बारे में कोई जिक्र नहीं किया गया, इसलिए हमारा वेन आरेख ये होगा। अब बोला है कोई पेन कौवा नहीं है, कोई पेन कौवा नहीं है, अभी हम डिसीजन नहीं ले सकते। फिर बोला है कुछ पेन कौवा है, या भी डिसीजन नहीं ले सकते, कुछ है या नहीं है, अर्थात दोनों हमारे निष्कर्ष गलत हो गए हैं। कोई पेन कौवा नहीं है, कुछ पेन कौवा नहीं है। अब याद रखिएगा आप, जब आपके निष्कर्ष दोनों गलत हो जाएं तो आप चेक करेंगे यहाँ जो निष्कर्ष है किस टाइप का है। हमने आपको बताया है कोई पेन कौवा नहीं है, जो आपका निष्कर्ष है ए ई टाइप का है और ए आई टाइप का है। और आपको पता है ई टाइप और I type का कंप्लीमेंट्री पेयर बनता है। कंप्लीमेंट्री पेयर उसी का बनता है जिसका सब्जेक्ट और प्रेडिकेट दोनों सेम होता है। देखिए यहाँ पर पेन भी है और यहाँ पर कौवा है, यहाँ पर भी पेन है, यहाँ पर भी कौवा है, अर्थात इन दोनों का कंप्लीमेंट्री पेयर बनेगा। अर्थात आपका विकल्प या तो पहला सही होगा या तो दूसरा सही होगा, कभी भी ये दोनों एक साथ नहीं सही हो सकते। हमारा उत्तर विकल्प डी हो जाएगा, या तो निष्कर्ष फर्स्ट या तो निष्कर्ष सेकंड अनुसरण करता है। तो आपका विकल्प डी सत्य हो गया। आइए अगला प्रश्न, दस नंबर का प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में से दिए गए विकल्पों में से असंगत संख्या का चयन करें। जैसे आप इस प्रश्न को देखते हैं, आपने देखा यहां पर दो सौ सोलह दिया गया है जो कि छह का क्यूब है। छह का क्यूब कितना होता है? दो सौ सोलह। ऐसे ही आठ है, आठ किसका क्यूब है? तो आप कहेंगे ये दो का क्यूब है, तो कितना आ जाएगा? दो का क्यूब आठ आ गया। अब एक सौ पच्चीस जो है ये किसका क्यूब है? आप कहेंगे ये पांच का क्यूब होता है एक सौ पच्चीस। ये बातें हर कोई जानता है।
अर्थात ये तीनों विकल्प क्यूब है जो, लेकिन ये पैंसठ है, ये किसी भी संख्या क्यूब नहीं होता, अर्थात आपका विकल्प डी सत्य हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न पर। आपका ये अगला प्रश्न है, उस विकल्प का चयन करें जो दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह क्वेश्चन मार्क के स्थान पर आएगा। देखिए ये छह है, ये इक्कीस है, इक्यावन है और ये छियानवे। अब आप देखिएगा छह, इक्कीस, इक्यावन, उसके बाद छियानवे, इसके बाद क्या है आपका क्वेश्चन मार्क। अब आप देखें छह से इक्कीस में अंतर कितने का है, आपने कहा पंद्रह का। अब इक्कीस और इक्यावन में अंतर कितने का है, आपने कहा तीस का। ये बातें एकदम दिख रही हैं। इसके बाद इक्यावन और छियानवे में अंतर कितने का है, आप कहेंगे कितने का, पैंतालीस का। तो कहने का मतलब पंद्रह इसमें जुड़ा, तीस इसमें जुड़ा और पैंतालीस इसमें जुड़ा। अब आगे क्या जुड़ेगा देखिएगा, इन दोनों में यहां पर पंद्रह जुड़ा, यहां पर भी पंद्रह जुड़ा, अगले में भी पंद्रह जुड़ेगा। जैसे पैंतालीस में पंद्रह जोड़ेंगे आप तो कितना आ जाएगा आपका, साठ आ जाएगा। क्या आ जाएगा आपका, साठ आ जाएगा। आप कह सकते हैं छियानवे में साठ जुड़ेगा तो छियानवे में कितना जोड़ेंगे आप, साठ जोड़ेंगे तो छः और नौ छः पंद्रह, तो क्या आ गया आपका एक सौ छप्पन। अर्थात प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पे क्या आ गया, एक सौ छप्पन। क्या विकल्प है? हाँ, आपका विकल्प ए एक सौ छप्पन है, तो आपका ऑप्शन ए सत्य हो गया। आइए अगले प्रश्न पर, यहां भी पंद्रह होगा। ये आपका अगला प्रश्न है बारह नंबर का। विकल्पों में से उस आकृति का चयन करें जो दी गई श्रृंखला में अगले स्थान पर आएगी। ये एक आकृति दिया गया है और यह आकृति एक नियम का पालन कर रही है और यह बताना है कि किस नियम के तहत यहां पर अगली आकृति आएगी, ये आपको बताना है। देखिए अगर इस आकृति को ध्यान से देखें तो क्या हुआ है, ऐसा कुछ ये आकृति बन गई। अब ये जो है इसको 45 डिग्री ये क्या कर रहा है, एंटी क्लॉकवाइज घूम जा रहा है। अर्थात ये जो आकृति है ये वाला, ये इस बार क्या हो रहा है, 45 डिग्री घुमा ऐसे हो गया। अब ये यहां पर आ गया, अगली बार ये क्या हुआ, ये ऐसे आ गया, फिर 45 डिग्री घूम गया। अब देखो ये ऐसे आ गया है, अब ऐसे आ गया है तो अगली बार क्या होगा, यह जब आएगा तो देखिएगा जब अगली बार आएगा तो कुछ ऐसे आ जाएगा। और ऐसा विकल्प कौन सा है आपका? तो विकल्प डी सत्य हो जाएगा। कहने का मतलब आप कह सकते हैं कि जो आकृति है 45 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज अर्थात वामावर्त दिशा में घूम रही है अगले पद के लिए। आइए अगला प्रश्न, ये तेरह नंबर का है, उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी प्रकार से संबंधित है जिस प्रकार से दूसरा पद पहले पद से संबंधित है। तो देखिएगा, ये प्रसिद्ध है और विख्यात, प्रसिद्ध और विख्यात एक समानार्थी हैं। उसी प्रकार से भिगोना का समानार्थी जो है सराबोर होना होता है। ऐसे में आपका विकल्प बी सत्य हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न पर, चौदह नंबर का प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में से असंगत का चयन करें। ये आपका घाना है, ये बर्लिन है, ये मिस्र है, ये क्यूबा है। इसमें विकल्प कौन सा भिन्न होगा? देखिए मिस्र, घाना और क्यूबा ये सभी देश हैं, जबकि जो बर्लिन है ये क्या है? आपको पता है जर्मनी की जो राजधानी है वो क्या है? बर्लिन। तो असंगत कौन है? आपका विकल्प बी हो जाएगा। तो आपका प्रश्न तो सही हो गया, आपने विकल्प बी सत्य कर लिया, लेकिन अगर आप आगामी पेपर देने जा रहे हैं तो आपको सीखना चाहिए या आपको पढ़ने की जरूरत है देश, देश की राजधानी, देश की मुद्रा और कौन सा देश किस नदी के किनारे स्थित है और उसकी प्रमुख बातें आपको अवश्य आनी चाहिए। आइए अगला प्रश्न, ये पंद्रह नंबर का प्रश्न है, उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी प्रकार से संबंधित है जिस प्रकार से दूसरा पद पहले पद से संबंधित है। देखिएगा बी यहां पर भी दिया है, बी यहां पर भी दिया है, एफ यहां पर भी दिया है, एफ यहां पर भी दिया है, एच यहां पर भी दिया है और एच यहां पर भी दिया है। आप कह सकते हैं कि सर पहला पद दूसरे पद से कुछ अंतर नहीं है, बस इसमें अक्षरों के जो स्थान है फेर बदल करके लिख दिए गए हैं। तो हमने बताया है जब ऐसा प्रश्न मिले आपको क्या करना है, आप नंबरिंग कर लेंगे। देखिए अगर बी एफ एच है, इसकी नंबरिंग करेंगे एक दो तीन। अब इसको क्या लिख दिया, एक दो तीन को क्या लिखा है, एच बी। देखिए क्या लिखा है, एच बी एफ। एच का मान क्या है, तीन है, बी का मान एक है और एफ का मान दो। अर्थात आप कह सकते हो 123 को 312 लिखा गया है, तो जी के यम। जी के यम को क्या लिखा जाएगा? इसका भी आप नंबरिंग कर लो, एक दो तीन। एक सौ तेईस को क्या लिखा गया था? तीन सौ बारह। तीन पे क्या है आपका? यम है। इसके बाद एक पे क्या है? जी है। दो पे क्या है? के है। तो क्या आ गया आपका? यम जी के। यम जी के कौन सा ऑप्शन सही है? तो आपका ऑप्शन भी सत्य हो गया। ऐसे प्रश्नों को इसी प्रकार किया जाता है। आइए अगला प्रश्न, ये सोलह नंबर का प्रश्न है। दिए गए विकल्पों में से असंगत का चयन करें। देखिए, ऐसा प्रश्न जब भी आपको मिले, आप सबसे पहले अक्षरों के आंकिक मान को लिखेंगे। डियर, अभी हम आपको पढ़ा रहे हैं तो हमें लिखने की जरूरत पड़ रही है, लेकिन आप जब भी आपके पास ऐसा प्रश्न आएगा, आप क्या करेंगे, आपके माइंड में ये सभी मान ऐसे दिखने चाहिए, ऑटोमेटिक आने चाहिए। एच का मान आठ होता है, एल का मान बारह होता है, डब्ल्यू का मान तेईस होता है, और कैलकुलेशन आपकी फास्ट होनी चाहिए, तभी आप सिलेक्शन पाएंगे। और सिलेक्शन पाने के लिए वनडे की बात करें तो आपका प्रीवियस ईयर मस्ट है। आपको प्रैक्टिस करना है तो सिर्फ और सिर्फ प्रीवियस ईयर की प्रैक्टिस करिए आप। इतना ज़्यादा प्रश्न है प्रीवियस ईयर में, बहुत दिनों से पेपर होता आ रहा है, आप इतना पूरा सॉल्व कर लेंगे, आपकी बहुत अच्छी समझ हो जाएगी और नया प्रश्न भी आएगा तो आप कर ले जाएंगे। तो देखिएगा, यच है ना, यच का मान कितना होता है? आठ, बारह और तेईस। अब इसका देखिएगा अट्ठारह, चौदह और ग्यारह। अब देखिएगा दस, ग्यारह और बाईस। अब देखिएगा बारह, चौदह और तेरह। अब इसमें अंतर आप नहीं समझ पा रहे, इसमें क्या हुआ है, आप इसको जोड़ के देखिए। देखिए बारह आठ बीस और तेईस, तो योगफल कितना आ गया? तिरालीस। इसको देखिएगा ग्यारह और चौदह जोड़ोगे कितना आएगा? ग्यारह में जैसे आप चौदह जोड़ोगे कितना जाएगा आपका? देखिए ग्यारह है चौदह तो चार एक पाँच, पच्चीस आ गया। और पच्चीस में आप अट्ठारह जोड़ोगे तो कितना जाएगा आपका? तिरालीस। आठ पाँच तेरह, तीन एक चार, तो इसका भी योगफल कितना आ गया? तिरालीस। इसके बाद देखिएगा दस और ग्यारह कितना हो गया? इक्कीस। और इक्कीस में जैसे आप बाईस जोड़ोगे तो कितना आ गया?
इक्कीस और बाईस, तो ये भी कितना आ गया? तिरालीस। इसका भी योगफल कितना आ गया? तिरालीस। आप कह सकते हैं विकल्प ए, विकल्प बी, विकल्प सी का योगफल अक्षरों के आंकिक मान का कितना है? तिरालीस है। लेकिन जैसे आप विकल्प डी को जोड़ेंगे क्या आएगा? बारह और चौदह कितना हो जाएगा आपका? तो छब्बीस आ जाएगा, और छब्बीस में तेरह जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा? उनतालीस आ जाएगा। तो इसका योगफल कितना आया? उनतालीस आया। तो भिन्न कौन सा हुआ? आपका विकल्प जो डी है ये क्या हुआ? भिन्न हो गया। तो ऑप्शन आपका डी सत्य हो जाएगा। अगला प्रश्न जो है आपका सत्रह नंबर का, उस विकल्प का चयन कीजिए जो दर्पण के दाएं ओर रखे जाने पर शब्द की दी गई दर्पण छवि में सर्वाधिक मेल खाता है। ऐसे प्रश्नों को जब भी आप आए आपको ये सबसे पहले चेक करना है कि दर्पण किस साइड रखा गया है, अर्थात दर्पण दाएं रखा गया है। देखिएगा अगर मैं ऐसे खड़ा हो गया तो ये मेरा लेफ्ट है और ये मेरा राइट है, तो दर्पण किस तरफ रखा गया है? दाएं तरफ रखा गया है। आपका जो दर्पण है दाएं तरफ रखा गया है और इसमें आप अक्षरों को बहुत अच्छी तरीके से देखेंगे। जैसे आप अक्षरों को बहुत अच्छी तरीके से देखते हैं तो क्या होता है, देखिए आप किसी एक अक्षर को और ऑप्शन को भी आपको देख लेना है। आप एक, अगर आप किस प्रश्न में करने की प्रैक्टिस है तो आप टी को देखिए, खाली टी को, तो टी इसमें ऐसे लिखा गया है। अब टी का जब भी मिरर इमेज बनेगा तो ऐसे बनेगा कुछ, टी कभी भी नीचे नहीं जाएगा। और अगर आप ऑप्शन में आएंगे तो देखिएगा इस ऑप्शन में टी ऊपर है, ठीक है, लेकिन इस ऑप्शन में टी नीचे है और इस भी ऑप्शन में टी नीचे है, तो बी और डी अपने आप कट गया। इसके बाद अब आप आर को अगर देखें, अगले बार आपको क्या देखना है, आर को देखना है। आर ऐसे लिखा गया है, अगर इसका मिरर इमेज बनेगा तो ऐसे बनेगा, कभी उल्टा नहीं होगा, वो वाटर इमेज में उल्टा होता है। तो आप इस विकल्प में क्या है, आर उल्टा लिख दिया गया है, तो यह भी विकल्प गलत हो गया। इसका मतलब जो तीन विकल्प हमारे गलत हो गए, चौथा विकल्प जो ए ऑप्शन है अपने आप सही हो जाता है। अर्थात आप बहुत आसानी से कह सकते हो विकल्प ए दी गई अक्षर का मिरर इमेज है। आइए अगला प्रश्न, आपका यह अट्ठारह नंबर का प्रश्न है। देखिएगा जे के एल एम एन और ओ छह शिक्षक हैं, उनमें से प्रत्येक अलग अलग विषय हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और कला में से एक विषय पढ़ाता है। क्या है? छह शिक्षक हैं जो छह अलग अलग विषय पढ़ाते हैं। जरूरी नहीं कि वे इसी क्रम में पढ़ाते हैं। उनमें से प्रत्येक सोमवार से शनिवार तक केवल एक दिन ही पढ़ाता है। अगली बात क्या है, जो भी शिक्षक हैं सोमवार से लेकर शनिवार तक पढ़ाते हैं, लेकिन एक ही दिन पढ़ाते हैं। आगे की बात है, जे शनिवार को कला पढ़ाता है। अब यहां से हमें काम की बातें हैं। देखिएगा, सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहां पर हम लिख लेंगे शिक्षक। अब इनके नाम क्या हैं देखिएगा, जे के एल एन ओ क्या है, जे के एल एम एन और ओ। कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छह, छह शिक्षक हो गए। अब यहां पर इनका विषय लिख लेते हैं, कौन सा विषय कौन पढ़ाएगा, विषय हो गया, और यहां पर इनका दिन लिख लेते हैं। देखिएगा, जे शनिवार को कला पढ़ाता है, जे का विषय क्या हो गया आपका, कला हो गया, और क्या पढ़ाता है, किस दिन पढ़ाता है, शनिवार। जे शनिवार को क्या पढ़ा रहा है, कला पढ़ा रहा है। इसके बाद आता है आगे की लाइन, यल ना तो अंग्रेजी और ना ही सामाजिक विज्ञान पढ़ाता है। यल के बारे में हमें है, यल ना तो सामाजिक विज्ञान पढ़ाएगा और ना ही अंग्रेजी पढ़ाएगा। ये बात हम अभी नोट कर लेंगे अलग से, ओके। इसके बाद देखिएगा, लेकिन वह गुरुवार को पढ़ाता है, अर्थात जो यल है किस दिन पढ़ाता है, तो यल गुरुवार के दिन पढ़ाता है। तो यल किस दिन पढ़ाएगा, गुरुवार के दिन पढ़ाएगा। इसके बाद देखिएगा, के के द्वारा गणित पढ़ाने के लिए बुधवार का दिन आरक्षित है, अर्थात के बुधवार के दिन क्या पढ़ाता है, गणित पढ़ाता है। तो यहां पर क्या हो जाएगा आपका बुधवार, और विषय में क्या हो जाएगा आपका गणित हो जाएगा। कि बुधवार के दिन क्या पढ़ाता है, गणित पढ़ाता है। इसके बाद देखिएगा, यन, यन से एक दिन पहले ओ, यन से एक दिन पहले ओ विज्ञान पढ़ाता है। जो ओ है वो क्या पढ़ाता है, विज्ञान पढ़ाता है।
और वो भी किससे? यन से एक दिन पहले। आपके पास दिन कौन कौन सा बचा है देखेंगे आप। आपके पास बचा है सोमवार, इसके बाद बचा है आपके पास मंगलवार, इसके बाद बचा है आपके पास शुक्रवार। अब शुक्रवार बचा है, जो अब बोला गया है यन से एक दिन पहले वो विज्ञान पढ़ाता है। यन से एक दिन पहले, तो यन का दिन क्या हो जाएगा? अगर हम यन का दिन मंगलवार लेंगे, समझिएगा, यन का दिन हम मंगलवार ले लिए, देखिएगा मंगलवार ले लिए, तभी ये बात सत्य हो पाएगी। यन मंगलवार के दिन पढ़ाएगा और ओ सोमवार के दिन पढ़ाएगा। समझाते हैं इस बात को आपको, सोमवार के दिन पढ़ाएगा। यन से एक दिन पहले, यन से एक दिन पहले ओ पढ़ाता है, अर्थात मंगलवार से पहले का दिन कौन सा पड़ता है? सोमवार पड़ता है, अर्थात ओ सोमवार के दिन पढ़ाता है। आगे की बात देखिएगा, कला से एक दिन पहले सामाजिक विज्ञान पढ़ाया जाता है, तो कला से एक दिन पहले देखिएगा, अभी यम का बचा है तो दिन में कौन सा दिन बच गया? शुक्रवार खाली बचा है, तो यम किस दिन पढ़ाएगा? शुक्रवार, शुक्रवार बचा है। अब देखिए बोला गया कला से एक दिन पहले सामाजिक विज्ञान पढ़ाया जाता है, तो कला किस दिन पढ़ाया जा रहा है? शनिवार के दिन पढ़ाया जा रहा है। देखिए कला शनिवार के दिन पढ़ाया जा रहा है, और शनिवार से एक दिन पहले क्या आता है? शुक्रवार आता है, अर्थात शुक्रवार को क्या पढ़ाया जाएगा? सामाजिक विज्ञान पढ़ाया जाएगा, सामाजिक विज्ञान पढ़ाया जाएगा। यल के बारे में इंफॉर्मेशन थी, यल ना तो अंग्रेजी पढ़ाएगा और ना ही सामाजिक विज्ञान पढ़ाएगा, अर्थात आपके पास अब दो ही सब्जेक्ट बचा है, एक अंग्रेजी और एक हिंदी। लेकिन यल अंग्रेजी तो पढ़ा नहीं सकता, तो यल क्या पढ़ाएगा? यल आपका हिंदी पढ़ाएगा। फिर एक ही सब्जेक्ट बचा अंग्रेजी, अंग्रेजी कौन पढ़ाएगा? अंग्रेजी आपका पढ़ाएगा यन। पूरे प्रश्न को सॉल्व कर लिया गया है, जो भी पूछे आंसर दे लेंगे। कौन सा विषय गुरुवार और शनिवार, गुरुवार और शनिवार देखिएगा, गुरुवार और शनिवार के बीच के दिन पढ़ाया जाता है, तो गुरुवार और शनिवार के बीच का जो दिन है देखिएगा, गुरुवार और शनिवार, देखिए बृहस्पति के बाद कौन सा दिन पड़ता है? शुक्रवार। और शुक्रवार से पहले, शनिवार से पहले कौन दिन पड़ता है? तो शुक्रवार। अर्थात कह रहा है गुरुवार और शनिवार के दिन के बीच का कौन सा दिन है? तो आप कह सकते हैं शुक्रवार। और शुक्रवार को कौन सा दिन पढ़ाया जा रहा है सब्जेक्ट? सामाजिक विज्ञान। तो आपका आंसर सी सत्य हो जाएगा। कौन सा विषय गुरुवार और शनिवार के बीच पढ़ाया जाता है? तो क्या हो जाएगा? सामाजिक विज्ञान। आपका ऑप्शन सी सत्य हो गया। आइए अगला प्रश्न, यह आपका 19 नंबर का प्रश्न है। उस विकल्प का चयन करें जो तीसरी संख्या से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरी संख्या पहली संख्या से संबंधित है। ध्यान से समझिएगा कि 45 है और ये 315 है। 45 का संबंध 315 के साथ कैसा है? तो आप कह सकते हैं सर 45 में 7 से गुणा कर दीजिए तो सात पचे पैंतीस का पांच, तीन हासिल, सात चौक अट्ठाईस, तीन इकतीस। तो 45 में 7 का गुणा करने पर 315 आ गया। तो 37 में भी क्या करना पड़ेगा? 7 से गुणा करना पड़ेगा। सात सते उनचास का नौ, चार हासिल, सात त्रिक इक्कीस और चार पच्चीस, कितना आ गया? दो सौ उनसठ। आपका ऑप्शन डी सत्य हो गया। I hope आपको समझ में आया होगा। अगला प्रश्न देखिएगा 20 नंबर का। एक निश्चित कोड भाषा में S T double E R I N G steering को T E I G T E I G के रूप में लिखा जाता है। उसी कोड भाषा में क्वेश्चन को Q U E S T I O N को कैसे लिखा जाएगा? ये आपका प्रश्न है। जब भी आपको ऐसा प्रश्न मिले तो आप क्या करेंगे देखिएगा, S T double E R I N G steering को क्या लिखा गया, ध्यान समझिएगा, T E I G T E I और जी। अगर आप ध्यान से देखें समझिएगा इसमें क्या हुआ है, E T E T I G I G, एक बार कुछ शब्दों को लिख करके फिर उसी शब्दों को रिपीट किया गया। आप ऐसा समझे, अगर आप जैसे इस पे नंबरिंग करेंगे, देखिए नंबरिंग कर लीजिए, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आपने नंबरिंग कर लिया। अब आप देखिएगा कि जो दूसरा है टी किस स्थान पे, दो नंबर पर, तो दो नंबर, इसके बाद ई किस नंबर पर, चार नंबर, अर्थात आप लिख देंगे दो चार। इसके बाद लिख देखिएगा आप दो चार आपने लिख दिया, फिर देखिएगा आई और जी, आई और जी, आई किस नंबर पे, छह नंबर पर, इसके बाद आठ नंबर, अर्थात आप कह सकते हैं दो चार छह आठ। ये क्या हो गया, आई किस नंबर पर, छह नंबर पे, छह फिर आठ, दो चार छह आठ लिखा गया। फिर दो चार छह आठ पर अक्षर जो लिखे गए थे फिर इसी को दोहरा दिया गया। फिर आप यहां कह सकते हैं दो चार छह आठ, अर्थात दो चार छह आठ पर जो अक्षर अंकित हैं उनको एक बार लिखा गया, फिर उनको रिपीट कर दिया गया। यही लॉजिक आप इसमें भी लगा देंगे। देखिएगा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। अब देखिए कि दो पे क्या है आपका, यू है, उसके बाद चार पे क्या है आपका, यस है, इसके बाद देखिएगा छह पे क्या है, आई है, आठ पे क्या है, एन है। आपका आ गया यू एस I N, फिर इसी को लिख दीजिए यू एस I N, आप कह देंगे दो चार छः आठ दो चार छः आठ। तो आप ऑप्शन देखेंगे U S I N U S I N U S I N U S I N, आपका ऑप्शन ए सत्य हो गया। आइए अगले प्रश्न पर। यह आपका इक्कीस नंबर का प्रश्न है। पैटर्न के साथ एक वर्गाकार पारदर्शी कागज पत्रक दिया गया है। पारदर्शी कागज पत्रक को बिंदुकित रेखा पर मोड़े जाने पर पैटर्न कैसा दिखाई देगा, यह आपका प्रश्न है। आप देखिएगा जब इसको आप करेंगे तो ये इसी के ऊपर चला जाएगा, ये लाइन यहां पर कुछ यहां पर आ जाएगी और ये लाइन यहां पर, तो आप देखेंगे कि किस विकल्प में दो है, तो दो लाइन ये है कट करके जो आप अपने मेंटल से सोचने का प्रयास करेंगे। और यदि इस प्रकार के प्रश्नों में आपको करने की दिक्कत आती है तो डियर कुछ मत किया करिए, आप एक पेज पर ही आकृति बना लिया करिए और यहां से जैसे बनाया गया है मोड़ दिया करिए और फिर आप उसको फिर ओपन करके पेन से देखा करिए, तो आपकी एक समझ विकसित हो जाएगी कि कौन सा विकल्प सत्य होगा। और ये दो चार बार आप करते हैं और आपकी प्रैक्टिस सही हो जाएगी तो आप प्रश्नों का उत्तर बहुत सरलता के साथ दे पाएंगे। इस प्रकार से आपका विकल्प भी सत्य हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न पर। बाईस नंबर का प्रश्न है, सात मित्र। कितने मित्र हैं? सात। O P Q R S T और यू एक पंक्ति में बैठकर फिल्म देख रहे हैं। सात मित्र हैं, हमने एक पंक्ति बना लिया और पंक्ति में सात मित्रों को बैठा लिया। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह और सात। सात को बैठा लिया। उसके बाद बोला है यश एक अंतिम छोर पर बैठा हुआ है। यश को हम किस पे बैठा लेंगे? अंतिम छोर पे बैठा लिए। जो बातें बोला गया उसी को लिखा गया है। यश एक अंतिम छोर पर बैठा हुआ है। फिर बोला गया है क्यू यश के दाएं दूसरे स्थान पे है। क्यू जो है, क्यू के बारे में इंफॉर्मेशन है, क्यू जो है यश के दाएं दूसरे स्थान पे है। अब यश का दायां क्या है? देखिए, अगर आप जान लीजिए यश यहां पर है और यश ऊपर की तरफ देख रहा है तो इसका लेफ्ट इधर होगा, राइट इधर होगा। आपकी कॉपी भी आपके सामने ऐसे होती है। देखिए इस साइड लेफ्ट होता है, इस साइड राइट होता है। तो क्यू जो है यस के, देखिए क्यू यस के दाएं दूसरे स्थान पे है, यस के दाएं दूसरे स्थान पे मतलब एक दो, तो दो पे क्या है आपका क्यू, वो भी किस तरफ? दाएं तरफ। यस के दाएं दूसरे स्थान पर है। पी ओ और क्यू के बीच में बैठा है। अब पी को आप यहां पर नहीं बैठा सकते, पी जो है ओ और क्यू के बीच में बैठा है, तो पी आपका यहां पर बैठ गया और फिर ओ को यहां बैठाना पड़ जाएगा, तो यह बात सत्य हो जाएगी, पी ओ और क्यू के बीच में बैठा है। आगे की बात देखिएगा, यू किसी भी अंतिम छोर पर नहीं बैठा है, यू किसी भी अंतिम छोर पर नहीं बैठा है, ये बात अभी हम नोट करके लिख लेंगे। आगे की बात देखिएगा, आर टी के बाएं ओर बैठा है, जो आर है टी के बाएं ओर बैठा है, तो देखिए अब आर को यहां तो बैठा नहीं सकते क्योंकि टी के बाएं ओर बैठ नहीं पाएगा, तो क्या है आर जो है टी के बाएं ओर बैठा है, जो आर है टी के बाएं, तो टी का बाएं किधर हो जाएगा इस साइड, तो टी जो है आर जो है टी के बाएं बैठा है, टी के बाएं बैठ गया। अब आपका एक बचा है यू, यू को बैठा लिया और यू के बारे में एक इंफॉर्मेशन थी, यू किसी भी अंतिम छोर पर नहीं बैठा है और देख लीजिए यू किसी भी अंतिम छोर पर नहीं बैठा। अब पूरी बातें हमने सॉल्व हो गया, सातों मित्रों को हमने बैठा दिया है, जो भी प्रश्न पूछेगा उसका उत्तर हम दे लेंगे। चलिए आइए, ये प्रश्न था आपका, प्रश्न आपका क्या पूछा था, यू के दाएं ओर से चौथे स्थान पर कौन बैठा है। देखिएगा यू के क्या बोला है, यू के दाएं ओर से चौथे स्थान पे। अगर आपका यू यहां पर है तो आपको हमने बताया है ये लेफ्ट होता है, इधर राइट होता है, दाएं इधर जाएंगे। तो यू के दाएं ओर से चौथे स्थान पे, दाएं ओर से चौथे, एक दो तीन चार, तो चौथे स्थान पे क्या है आपका, आर है, तो आपका विकल्प डी सत्य हो जाएगा। I hope आप प्रश्न को समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न पर। ये आपका तेईस नंबर का प्रश्न है। उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए पैटर्न में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगा। अब यहां पर सोलह दिया गया, यहां पर दो दो, तो छोटा सा लड़का भी जानता है दो प्लस दो को जोड़ोगे तो दो दो क्या हो जाएगा चार, और चार का स्क्वायर क्या होता है सोलह होता है। अब देखिएगा दो और चार को जब जोड़ोगे तो क्या आ जाएगा छः, छः का स्क्वायर करोगे तो कितना जाएगा छत्तीस। ऐसे पांच और तीन कितना जाएगा आठ आ जाएगा, आठ का स्क्वायर करोगे तो क्या जाएगा आपका चौंसठ। तो आपका विकल्प डी सत्य हो गया। आइए अगले प्रश्न पर, चौबीस नंबर का प्रश्न है। उस विकल्प का चयन करें जो दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह क्वेश्चन मार्क के स्थान पे आएगा। अब देखिए क्या है आपका, पांच है, छह है, चौदह है, इसके बाद क्या है आपका इकतालीस है, इसके बाद क्या है क्वेश्चन मार्क है। देखिए पांच और छह में अंतर कितने का, एक का, छह और चौदह में अंतर आठ का कह सकते हैं आप। पांच में एक जुड़ा तो छह आया, छह में आठ जुड़ा तो चौदह आया, और चौदह में कितना जोड़ दिया जाए इकतालीस आ जाए तो सत्ताईस जैसे आप जोड़ देते हैं इकतालीस आ जाएगा। आप यहां से बहुत कुछ ये सीरीज दिख रही है, आप कहेंगे सर ये एक का क्यूब है, ये दो का क्यूब है, ये किसका क्यूब है, ये तीन का क्यूब है। आगे क्या आएगा, आप कहेंगे चार का क्यूब, चार का क्यूब क्या होता है चौसठ, आपकी क्या जुड़ेगा चौसठ जुड़ेगा। और जैसे आप इकतालीस में चौसठ जोड़ते हैं तो चार एक पाँच और छः चार दस, तो क्या आ गया ऑप्शन आपका एक सौ पाँच। आप कह सकते हैं क्वेश्चन मार्क के स्थान पे क्या आएगा आपका एक सौ पाँच। क्या कोई विकल्प एक सौ पाँच है? तो यस, विकल्प सी एक सौ पाँच है। आइए अगले प्रश्न पर। ये आपका पच्चीस नंबर का प्रश्न है।
आठ मित्र A B C D E F G और एच दोपहर के भोजन के लिए एक वृत्ताकार मेज के चारों ओर एक दूसरे के आमने सामने बैठे हैं। ध्यान से समझिएगा, वृत्ताकार मेज के चारों ओर एक दूसरे के आमने सामने बैठे हैं। ये जो लाइन है ये बहुत कुछ बोलती है। ये कहती है जब वृत्ताकार मेज में कोई भी व्यक्ति आमने सामने है, अर्थात उसका जो मुंह है, अगर ये वृत्ताकार मेज है, अगर उसका मुंह आमने सामने है, अर्थात वे सभी केंद्र की ओर देख रहे हैं, अर्थात इनका मुंह केंद्र की तरफ ही, मान लो केंद्र है इस तरफ है, केंद्र की ओर है। अब देखिएगा, हम आठ लोगों को वृत्ताकार मेज में ऐसे बैठा देंगे। अब जैसा प्रश्न करेगा वैसे हम करते चले जाएंगे। और आपको पता है जब व्यक्ति का मुंह वृत्ताकार केंद्र की ओर हो तब क्या होता है, दाएं मुड़ने के लिए एंटी क्लॉकवाइज तथा बाएं मुड़ने के लिए क्लॉकवाइज चलते हैं। ये बातें आप जानते हैं। ए एफ के सामने है, जो ए है एफ के सामने, एफ यहां पर हो गया और एफ के सामने क्या बैठा देंगे हम, ए को बैठा दिए। ए एफ के सामने है और बी के दाएं और तीसरे स्थान पे कौन, और जो आता है बाद वाले के लिए आता है, अर्थात जो और आया है ए के लिए आया है। ए एफ के सामने है और बी के दाएं और तीसरे स्थान पे है, तो बी को हमें कहां बैठाना पड़ेगा, यहां पर। अब दाएं के लिए कैसे चलेंगे आप, एंटी क्लॉकवाइज, बी के दाएं तीसरे स्थान पे, पहला दूसरा तीसरा, बात सेट हो गया। बी के दाएं तीसरे स्थान पे क्या है आपका, ए है। इसके बाद देखिएगा जी एफ और डी के बीच में है, जो जी है एफ और डी के बीच में है, तो डी यहां पर हो गया और यहां पर जी जो है एफ और डी के बीच में, तो जी यहां पर हो जाएगा, जी जो है एफ और डी के बीच में हो गया। इसके बाद लाइन है एच के बाएं ओर, एच डी के बाएं ओर है, एच जो है डी के बाएं ओर है, तो डी के बाएं और बाएं के लिए क्लॉकवाइज, तो यहां पर क्या आ जाएगा, एच आ जाएगा। एच जो है डी के बाएं ओर आ गया। इसके बाद की लाइन है ई सी और ए के बीच में है, ई जो है सी और ए के बीच में है, तो आपका ई जो है सी और ए के बीच में है कौन? ई। तो ई को आप यहां बैठा लीजिए और सी को यहां पर। ई जो है सी और ए के बीच में बैठ गया। पूरा प्रश्न आपका सॉल्व हो गया है। देखिए इसका जो प्रश्न पूछे उसका आंसर हम दे लेंगे। प्रश्न क्या है? यच के दाएं, यच के दाएं से तीसरा कौन है? यच के दाएं से। अब दायां बोला है तो दाएं के लिए आप क्या करेंगे? दाएं, देखिए दाएं के लिए आप एंटी क्लॉकवाइज चलेंगे, एंटी क्लॉकवाइज। यच के, देखिए यच के दाएं तीसरे स्थान पर कौन बैठा है? तो यच के दाएं एक, दाएं के लिए एंटी क्लॉकवाइज एक दो तीन। यच के दाएं तीसरे स्थान पे कौन बैठा है आपका? यफ बैठा है, अर्थात आपका विकल्प ए सत्य हो जाएगा। I hope आप प्रश्न को समझ गए होंगे। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।